नमस्कार साथियों, मैं विवेक एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel English with concept by Vivek Dhuriya पर आप सभी का स्वागत करता हूं। तो साथियों, यह वीडियो उन छात्रों के लिए है, हमारे भाई बहनों के लिए है, जो कि 25 और 26 अप्रैल को SSC STENOGRAPHER 2022 का स्किल टेस्ट देने जा रहे हैं। तो यदि आप उनमें से नहीं हैं तो वीडियो को स्किप कर सकते हैं, यह वीडियो उन्हीं लोगों के लिए खासकर है। तो जैसा कि बहुत से हमारे भाई बहन हैं, वे कह रहे थे सर हमारा मार्क्स जो प्री वाला है उसमें थोड़ा सा ज़्यादा है स्किल टेस्ट देने के लिए, क्या मैं रिटन टेस्ट यानी स्किल टेस्ट देने जाऊं कि ना जाऊं? तो साथियों, सबसे पहले मैं आप सभी को एक बात यह बताना चाहता हूं। साथियों, बहुत से ऐसे छात्र हैं जिनकी स्किल टेस्ट बहुत ही अच्छी है, वो परीक्षा में पास नहीं हो सके हैं, क्योंकि हम सभी जानते हैं यह अधिकतर देखा गया है कि जिसकी स्किल टेस्ट बहुत अच्छी होती है उसका रिटर्न थोड़ा सा डामाडोल होता है। ये मतलब कहने का मतलब मैं सभी छात्रों के लिए नहीं कह रहा हूँ, लेकिन ज़्यादातर देखा यही गया है। और जैसा कि बहुत से ऐसे जो हमारे भाई बहन हैं स्किल टेस्ट जिसका बहुत ही अच्छा है वो ऐसे बताते हैं, तो उन्हीं सब के माध्यम से मैं आप तक यह सूचना पहुंचाना चाहता हूं। मौका आपको मिला है स्किल टेस्ट देने का, तो आप इसे गंवाएं ना। मान लीजिए आप स्किल टेस्ट देते हैं, मान लीजिए जो आपका FINAL CUTOFF है वो ज़्यादा चला जाता है आपके नंबर से भी, तो आपको कम से कम इस बात की खुशी रहनी चाहिए कि हमने तो स्किल टेस्ट दिया है, कम से कम हमें अनुभव तो हुआ है कि यहाँ स्किल टेस्ट कैसे होता है, वहाँ पर क्या लिखना होता है। तो सबसे पहले आप यदि स्किल टेस्ट के लिए क्वालिफाई हैं तो आप सेंटर पे अवश्य जाएं, ये मेरी आप सभी से गुजारिश है और ये आपके लिए भी बहुत अच्छा होगा। इसी प्रकार से बात करते हैं कि परीक्षा सेंटर में जाते वक्त किन-किन बातों का विशेष ध्यान रखें, एक एक करके हम आप सभी को बताने जा रहे हैं। सबसे पहले आप एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लीजिए। यदि आप मान लीजिए परीक्षा आपके शहर में नहीं है तो आप परीक्षा सेंटर का एक दिन पहले पता लगाकर वहाँ पहुँच जाएं, क्योंकि आपको सेंटर पता होना चाहिए। मान लीजिए किसी का मॉर्निंग शिफ्ट में है तो समझ जाइए आप सभी को प्रॉब्लम हो सकती है। तो यदि आपके शहर में आपकी परीक्षा नहीं है तो आप एक दिन पहले जाकर परीक्षा सेंटर का निरीक्षण ज़रूर कर लें, क्योंकि आपका पेपर ही सब कुछ है। यदि आप उसमें नहीं बैठ सकेंगे तो आपकी ये सारी मेहनत ख़राब चली जाएगी। इसी प्रकार से जो दूसरी हमारे भाइयों की हमसे अनुरोध था कि परीक्षा सेंटर में हम पेंसिल का प्रयोग करें कि पेन का प्रयोग करें, तो उसके लिए भी आप सभी को मेरी यह सलाह है, जिसकी जो आदत हो उससे लिखिए आप। यदि आप पेंसिल में खुश हैं, यानी आपकी जो स्किल टेस्ट है, जो आपकी लिखने की आदत है पेंसिल से है, तो आप पेंसिल से लिखिए। पेंसिल में यहाँ एक आपका कौन सी हो सकता है, यानी आपका हानि ये हो सकता है, मान लीजिए आपका डिक्टेट करते वक्त मान लीजिए आप पेंसिल की नोक टूट सकती है, लेकिन जिन भी छात्रों का प्रयास पेंसिल से है उनके साथ ऐसी प्रॉब्लम नहीं होने वाली, मुझे पता है। और बात करते हैं पेन से लिखने में एक फ़ायदा है, इसमें आपकी नोक कभी नहीं टूटेगी। इसमें भी तो आपकी कौन मतलब एक प्रकार की निगेटिव पॉइंट है, मान लीजिए आपकी छर्रा ही उड़ गई, लेकिन ये बहुत कम संभावना होती है। तो आप इस सब निगेटिविटी को दूर करके आप परीक्षा हॉल में जाएं, आप अच्छा करेंगे। और दूसरी बात ये है कि क्या आप और ज़्यादा, यानी बहुत ज़्यादा आप एक दिन बचे हैं, जैसा कि आप जानते हैं 25 और 26 को हमारा स्किल टेस्ट है। ये वीडियो 23 तारीख को आपके अपलोड हो जाएगा आपके चैनल पे। 24 एक दिन में आप कर क्या सकते हैं। यदि आप बहुत प्रैक्टिस करने का आपका मन है तो आप एक दो डिक्टेशन ले सकते हैं, बाकी आपको अपने हाथों को अब रेस्ट देने की आवश्यकता है, क्योंकि आप मान लीजिए 24 को बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस कर लेते हैं और मान लीजिए जिसका 26 को है वो 25 को बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस कर लेते हैं और परीक्षा हॉल में आपका हाथ भारी हो जाएगा तो आप लिख कैसे पाएंगे। तो मेरी यही है, आप सभी से अनुरोध है कि आप सभी अब यह समय है अपने आप पर कॉन्फिडेंस लाने का, क्योंकि जो छात्र एक दो साल से लगातार मेहनत कर रहे हैं स्टेनोग्राफी सीखने में, वो तो ऑलरेडी ही उनकी स्टेनो अच्छी ही होगी, और जो छात्र अभी सीख रहे हैं उनकी भी, भी मान लीजिए शुरुआत होगी, लेकिन अच्छा वो भी कर ले जाएंगे अगर ठीक से सीखे होंगे तो। तो अब आप प्रैक्टिस थोड़ा कम कर दीजिए, यानी आप एकदम से मत ख़त्म करिए, एक दो मैटर लिखिए, बहुत आप सभी के इनफ लिए हैं, आप सभी सॉरी आप सभी के लिए इनफ है। और आप चैनल पे इसी प्रकार से अपना प्यार बनाए रहेंगे तो, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। वीडियो में लास्ट तक बने रहने के लिए आप सभी का तहे दिल से शुक्रिया। जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।